जितना एक्साइटेड मैं टेस्ट के पहले था, उतना ही डिसअपॉइंटेड मैं टेस्ट के रिजल्ट के बाद हूँ।
Hello everyone, welcome back. तो आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ एक इंडिया के बहुत ही फेमस सप्लीमेंट ब्रांड का, जो है MuscleBlaze। आप सबने MuscleBlaze का नाम सुना होगा। अगर आप किसी भी तरह से फिटनेस से रिलेटेड हैं, आप जिम जाते हैं, आप किसी भी तरह के एथलीट हैं, तो आपने MuscleBlaze का नाम ज़रूर सुना होगा। तो आज मैं MuscleBlaze के एक ऐसे प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहा हूँ जो मेरे हिसाब से इंडिया में अभी आ, अगर कोई रिनोन ब्रांड है और सबसे सस्ता जो कोई प्रोटीन उसका आ रहा है with good amount of protein percentage, तो वो ये प्रोडक्ट है। सो मैं आज रिव्यू करने जा रहा हूँ MuscleBlaze का raw whey protein, और ये एक अनफ्लेवर्ड प्रोटीन है। तो प्रोडक्ट की बात करें तो ये एक के जी का पैकेट है और इसमें इसके एक serving में जो थर्टी ग्राम्स का स्कूप है उसमें एट्टी परसेंट प्रोटीन है, जो almost twenty four grams of protein निकल के आता है। तो जो कि एक बहुत ही अच्छा और डिसेंट अमाउंट है। अगर हम किसी भी अच्छे बड़े रिनोन्ड ब्रांड में भी देखते हैं तो एक स्कूप में twenty five to eighty percent of protein रहता है। सो अगर ये एटी परसेंट दे रहा है तो इट्स रियली वेरी गुड। और साथ ही साथ कंपनी ने पैकेट पे इसका जो अमीनो एसिड प्रोफाइल है, essential amino acid, non essential amino acid, इन सब का डिटेल पैकेट पे मेंशन कर रखा है। आज मैं MuscleBlaze raw whey protein की ऑथेंटिसिटी चेक करूंगा MuscleBlaze के home based protein testing kit के हेल्प से, और चेक करें कि MuscleBlaze home testing kit में इसका क्या रिजल्ट आता है। सो, शुरू करते हैं आज का टेस्ट। टेस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पे आ, सबसे पहले स्कूप की एक्यूरेसी चेक करने के लिए मैंने यहाँ पे वेइंग स्केल रखा है। तो इसे मैं ऑन कर लूँगा और कंपनी क्लेम करती है कि इसका जो एक स्कूप है, ये स्कूप थर्टी ग्राम्स का स्कूप है, तो इसका मैं एक लेवल्ड स्कूप लूँगा। सो इसका एक लेवल्ड स्कूप मैं ले रहा हूँ और इसमें आ, मिक्स कर रहा हूँ। सो लेवल्ड स्कूप में इसका जो रीडिंग आ रहा है वो आपके सामने है, वो actually thirty seven gram weighing scale पे इसका काउंट आ रहा है, थर्टी सेवन ग्राम्स। सो जितना कंपनी क्लेम कर रही है थर्टी ग्राम्स का जो स्कूप है उसमें seven grams extra whey protein powder निकल के आता है। सो, ये टेस्टिंग सॉल्यूशन है और ये टेस्ट ट्यूब है। तो सबसे पहले मैं इसे मिक्स कर लूँगा। सो, आप देख सकते हैं मिक्स तो हो गया बहुत अच्छे से हो, इसमें कोई फोम भी नहीं दिख रहा है मुझे। तब तक ये थोड़ा भी, जितना भी थोड़ा बहुत इसमें फोम है वो सेटल हो जाए तब तक मैं अपना टेस्ट ट्यूब रेडी कर लेता हूँ।
ये आजकल मैं देख रहा हूँ इस टेस्टिंग किट में जब भी मैं इसमें डालता हूँ थोड़ा इसमें ज़्यादा रिएक्शन टाइप का फोम बन के आता है। सो, इसे मैंने पूरा एम्प्टी कर लिया हो, ये 35 ml तक इसकी रीडिंग दिखा रही है। अब देख लेते हैं प्रोटीन का क्या सिचुएशन है। फोम धीरे धीरे सेटल हो रहा है, हम लोग थोड़ा देर और वेट करेंगे फोम को पूरा सेटल होने के लिए। काफ़ी फोम सेटल हो चुका है। मैं 10 ml इसमें टेस्ट ट्यूब में ये प्रोटीन को डाल देता हूँ। तो ये 45 ml तक मैंने फुल कर दिया है इसमें, और इस टेस्ट ट्यूब को मैं टाइट करके थोड़ा इसे मिक्स कर दे रहा हूँ और फिर देखते हैं किस तरह का रिएक्शन शुरू होता है। सो, हमारा टेस्ट ट्यूब रेडी है और हमें इसे 24 आवर्स ऑब्जर्वेशन में रखना होगा और उसके बाद जो इसका रिज़ल्ट आएगा वो आपके साथ में शेयर करूँगा। और जो भी इस टेस्ट का रिज़ल्ट आएगा उसके बेसिस पे मैं आपको प्रोडक्ट के बारे में और इन्फॉर्मेशन दूंगा, इस प्रोडक्ट के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। सो स्टे ट्यून्ड, मिलते हैं 24 आवर्स के बाद।
Hello everyone, welcome back after 24 hours. जो कल मैंने टेस्ट के लिए whey protein के सैंपल्स रखे थे उनका अब रिजल्ट देखने का वक्त आ गया है। ये प्रोडक्ट इस वजह से ट्राई किया था और इस वजह से इसे टेस्ट किया था कि अगर ये इस टेस्ट में पास होता है तो मैं इसे सभी लोगों को रिकमेंड करूँगा जो अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ के whey protein का ऑप्शन ढूंढते हैं। बट टेस्ट का रिज़ल्ट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये टेस्ट ट्यूब मेरे हाथ में है और आ, मैं कहना चाहूँगा कि जितना एक्साइटेड मैं टेस्ट के पहले था उतना ही डिसअपॉइंटेड मैं टेस्ट के रिज़ल्ट के बाद हूँ। आप देखिए ये टेस्ट ट्यूब है और इसमें रीडिंग आपको दिख रहा है कि जो इसका यूज़र मैनुअल है उसके हिसाब से जो नीचे में सेडिमेंटेशन होता है उसके हाइट के हिसाब से हम इसमें प्रोटीन का कंटेंट फाइंड आउट करते हैं। बट इसका जो रिजल्ट आया है वो आप देख रहे हैं, इसका करीब सेवन एट एम एल जो है ऊपर में स्टिक हो गया है और लेस देन फाइव एम एल का जो हाइट है वो टेस्ट ट्यूब के नीचे दिख रहा है। तो एज पर द मैनुअल अगर इसमें का हाइट सिक्स एम एल से कम है तो उस उस केस में protein content less than thirty five percent है। और इसमें आप देख सकते हैं कि क्या रिपोर्ट आ रहा है। और इसको अगर को मैं इसे इन्वर्ट भी करता हूँ तब भी ये कुछ अजीब सा ही रिएक्शन हुआ है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या कहूँ मैं इसके बारे में। तो आ, मेरे हिसाब से और as per the testing manual MuscleBlaze hundred percent raw whey protein जो है वो फेल हो चुका है। अब मुझे पता नहीं कि ये टेस्टिंग किट की प्रॉब्लम है या रियल में हमारा प्रोडक्ट है उसमें कुछ डिफेक्ट है। सो, अगर आप में किसी भी यूज़र ने इस प्रोटीन का लैब टेस्ट कराया है तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर करें अगर आपके आपके पास पॉजिटिव रिजल्ट आया है। अगर आपके पास भी इसी तरह का निगेटिव रिजल्ट आया है तब भी आप कमेंट करके मुझे बताएं। अब नेक्स्ट वे यही होगा कि मैं MuscleBlaze को ईमेल करूंगा रिगार्डिंग दिस टेस्ट रिपोर्ट और इस वीडियो में भी उन्हें टैग कर दूंगा ताकि उन्हें पता चल सके कि जो टेस्टिंग रिपोर्ट आया है वो आ, किस तरह का आया है और अगर वाकई में अगर कोई क्वालिटी का इशू है तो उसे वो रेक्टिफाई करें। तो टेस्ट का रिपोर्ट आ चुका है और आप देख चुके हैं ये test as per the manual और जो भी गाइडेंस है उसमें फेल हो चुका है। अब आपके ऊपर है कि आप इसे ख़रीदना चाहें या नहीं ख़रीदना चाहें। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि टेस्ट रिजल्ट के बाद मैं प्रोज एंड कॉन्स बताऊंगा, बट क्योंकि ये whey protein ऑलरेडी फेल हो चुका है तो मैं इसे आगे भी अब यूज़ नहीं करूँगा। और कुछ प्रोज़ बताने का कोई फ़ायदा ही नहीं। कौन सिर्फ ये है कि ये अपने ही ब्रांड के टेस्टिंग किट में ये फेल हो चुका है। टॉकिंग अबाउट द पैकिंग, एक प्रॉब्लम और थी कि इसका जो सील है वो बहुत लो क्वालिटी का है और इसमें बिल्कुल सही से स्टिक नहीं हो पाता है जब एक दो यूज़ के बाद। तो इसे कोई भी यूज़र अगर लेता है तो उसे बाद में किसी एयर टाइट सील्ड कंटेनर में रखना पड़ता है। सो ये एक छोटा सा कॉन्स था जो मैं वीडियो के स्टार्टिंग में मेरे माइंड में था बताने के लिए, लेकिन अब सबसे बड़ा कॉन हो चुका है कि ये लैब टेस्ट में फ़ेल हो चुका है। वीडियो में इतना ही। मैं कोशिश करता हूँ कि आपके साथ अच्छे क्वालिटी के प्रोटीन को टेस्ट करके आपको सजेस्ट करूँ और वो सस्ते क्वालिटी में अच्छा प्रोटीन आप तक पहुँच पाए। तो अगर आपको भी किसी और स्पेसिफिक प्रोडक्ट की रिव्यू चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, क्वेश्चन हो तो कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि इस प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में उन्हें पता चल सके। आप अगर चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching the video. Thank you, have a nice day.